तो अभी तक हमने देखा कि किस तरीके से Am Is Are का हम लोग प्रयोग कर सकते हैं और उसी के बेसिस पे हमने एक्सरसाइज वन को भी सॉल्व किया है। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे कि द का प्रयोग हम कैसे कर सकते हैं। हाँ, ये बहुत ही कम मात्रा में यूज किया गया है, लेकिन हम लोग द का प्रयोग देखेंगे कि किस तरीके से हम लोग कर सकते हैं और अगर दो सब्जेक्ट दिया गया है तो वहां पर हमें क्या यूज करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं द का प्रयोग। देखिए, द का प्रयोग बहुत ही सिंपल है। अगर आप थोड़ा सा माइंड लगाएं तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि कहाँ पे द लगाना है, कहाँ पे द नहीं लगाना है। जैसे कि मैं यहां पर लिखता हूं बच्चे बच्चे खुश हैं, और नीचे लिखता हूं बच्चे नटखट होते हैं। अब यहां पर हम कैसे पता करेंगे कि कहां पे द लगाना है। अब मान लीजिए इसमें द लगाना है या इसमें द लगाना है, कहां पे लगाना है ये हम किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं। बहुत ही इजी वे बताता हूं, आप लोग इस वीडियो में बने रहिए। देखिए, बच्चे खुश हैं, क्या पूछ रहा हूं, बच्चे खुश हैं। अब यहां पर क्या कहा जा रहा है, हैं, अभी हैं खुश, कुछ ही बच्चों के बारे में बात किया जा रहा है। और एक कहा जा रहा है बच्चे नटखट होते हैं, ये निश्चित नहीं है। जो चीज निश्चित है उसी के पहले हम लोग द का प्रयोग करेंगे। ओके, चलिए, जैसे कि बच्चे खुश हैं तो लिखेंगे द चिल्ड्रन Are हैप्पी, और वहीं पे क्या कहा जा रहा है, बच्चे नटखट होते हैं, तो यहां पर हम लिखेंगे children, children are nutty, nutty. Okay, आप समझ गए होंगे। बच्चे खुश हैं तो द चिल्ड्रन आर हंग्री, बच्चे नटखट होते हैं चिल्ड्रन आर नट्टी। अब यहां पर हमने द का प्रयोग इसलिए नहीं किया कि ये निश्चित नहीं है कि कुछ ही बच्चों के बारे में, ये पूरे होल, पूरे दुनिया में जितने भी बच्चे हैं उसके बारे में कहा जा रहा है, ठीक ना। चलिए, तो आप समझ गए होंगे कि द का प्रयोग हम किस तरीके से कर सकते हैं। अब देखते हैं दो सब्जेक्ट वाले, अ, सेंटेंस को हम किस तरीके से बना सकते हैं। शायद हमने इससे पहले भी आपको बताया है, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक ना। चलिए, अब यहां पर हम लोग देखते हैं कि दो सब्जेक्ट अगर दिया हुआ है तो नीचे हम एक सेंटेंस लेते हैं, तुम और मैं तैयार हूं, तुम और मैं तैयार हूं। अब यहां पर हमने क्या लिखा, तुम और मैं तैयार हूं। अब लास्ट में हूं लगाए तो क्या लगाएंगे, एम लगाएंगे? नो, हमें देखना है कि कितने सब्जेक्ट हैं। दो सब्जेक्ट हैं हमारे पास, तो लिखेंगे you and I, you and I are लगाएंगे, you and I are ready. दो सब्जेक्ट हैं, कितने सब्जेक्ट हैं, दो। इसी तरीके से आपको दे देगा राम और श्याम खेल रहे हैं। सॉरी, क्या मैं टेंस में घुस जा रहा हूं। राम और श्याम तैयार है, यहां पर भी ले लेते हैं, तैयार है। अब यहां पर भी हम वही करेंगे, राम एंड श्याम। अभी आप देख रहे हो ये एक नाम है, फिर भी हम लोग आर का प्रयोग करेंगे, श्याम आर रेडी। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि दो सब्जेक्ट में दिया गया है और जब दो सब्जेक्ट आ जाए तो वो प्लुरल में चला जाता है। ओके, तो आज के वीडियो में हम लोग exercise 2 को सॉल्व करेंगे, जो कि हमारा न्यू वर्जन पर बेस्ड है। हम न्यू वर्जन में बना रहे हैं junior English Translation को। आगे बढ़ते हैं, तो हम लोग सॉल्व एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे, क्योंकि आपके बुक में पहले से सॉल्व किया हुआ है, फिर भी हम लोग सॉल्व करेंगे जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें समझ में आए। चलिए, मैं युवा और स्वस्थ हूँ, मैं युवा और स्वस्थ हूँ। अब यहाँ पर ऐसे सेंटेंस को हम कैसे बनाएंगे, देखिए, मैं युवा और स्वस्थ हूँ। अब यहाँ पर जो हमारा सब्जेक्ट है वो कितना है, मात्र एक है, लेकिन ऑब्जेक्ट कितना भी हो, सब्जेक्ट हमारा एक है, तो हम जो सब्जेक्ट के हिसाब से लग रहा है वही लगाएंगे। ओके, चलिए, तो I am, I am, युवा का क्या हो जाएगा, यंग, यंग एंड स्वस्थ का क्या हो जाएगा, हेल्दी, हेल्दी। अगला हमारा क्या है, तुम धनी और दयालु हो, तो लिखेंगे you are rich and दयालु का क्या हो जाएगा, काइंड। सिंपल। वे लोग थके और भूखे हैं। अभी देख रहे हो आप लोग, दो दो सब्जेक्ट आ रहे हैं, क्या लिखेंगे, they are tired and hungry, they are tired and hungry. अगला हमारा यहां पर आ रहा है same to same double subject वाला, Mohan, Mohan and Sohan are sad. अब हमने क्या लगाया है, आर लगाया हुआ है, ठीक ना। Mohan and Sohan are sad. अगला हमारा क्या है, पिताजी तैयार हैं, तो लिखेंगे father, father is ready, father is ready. अगला हमारा कहा जा रहा है कि मां, मां स्वस्थ है, तो लिखेंगे mother, mother is healthy, mother is healthy. आगे जो हमारा है वो है बच्चे खुश हैं। अब यहां पर देखिए बच्चे खुश हैं, तो यहां पर हमारा किसी निश्चित बच्चे के बारे में बात किया जा रहा है, तो लिखेंगे the, the children, the children are happy. अगला क्या कहा जा रहा है कि घोड़े अच्छे हैं, लिखेंगे the horses are good. Okay, चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम लोग।
यहां से हमारा एक्सरसाइज शुरू हो जाता है। exercise 2, वह भूखा है, हमने सारा कुछ समझ लिया है तो हम फास्टली इस एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। वह भूखा है लिखेंगे, यहां पर हम लोग ही का प्रयोग करेंगे, लिखेंगे he is hungry, he is hungry. वे लोग व्यस्त हैं तो लिखेंगे दे, दे आर बिजी। अगला है सीता लंबी है तो लिखेंगे सीता इज लॉन्ग, या आप लोग टॉल भी लिख सकते हैं, मैं लॉन्ग लिख दिया हूं, आप यहां पर टॉल भी लिख सकते हैं, दोनों में से कोई भी आप लिख दीजिए चलेगा। अगला है हमारा मैं लंबा हूं, आई एम टॉल। अगला हमारा क्या है, वह मोटी है तो लिखेंगे सी इज फैट। अब यहां पर तो आपको समझ में आ रहा होगा वह मोटी है यानी कि कोई लड़की है, इसलिए हम लोग यहां पर सी का प्रयोग कर रहे हैं। अगला हमारा क्या है, डबल ऑब्जेक्ट वाला, तो यहां पर हम लिखेंगे ही, यहां पर देखिए लंबी और मोटी, ये ध्यान रखना ऑब्जेक्ट के हिसाब से भी हम लोग सब्जेक्ट लगाते हैं, ठीक ना। तो लंबी और मोटी यानी कि सी लगेगा, लिखेंगे सी इज सी। यहां पर मैं एक काम करता हूं कि सी को यहां पर डिलीट करके फिर से एक बार लिख लेता हूं क्योंकि ये थोड़ा डैमेज लग रहा था। चलिए, सी इज लंबी है यानी कि टॉल एंड मोटी है यानी कि फैट। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे जो हमारा नंबर सेवन में है मोहन डरपोक है, तो सिंपल लिखेंगे Mohan, Mohan is, Mohan is timid लगा सकते हैं या कॉवर्ड लगा सकते हैं, तो मैं टिमिड ही लिखता हूं क्योंकि ये सबके सबसे फेमिलियर है। ओके, अगला हमारा वह पागल है, तो लिखेंगे he is mad, he is mad. अगला हमारा क्या कहा जा रहा है, मैं दयालु और ईमानदार हूं, तो लिखेंगे आई एम, अब यहाँ पर double subject, sorry double object है हमारे पास, I am kind, I am kind and ईमानदार के क्या हो जाएगा ऑनेस्ट। अगला क्या कहा जा रहा है, राम और श्याम तेज है, तो लिखेंगे Ram and Shyam are intelligent, intelligent. Okay, क्या लिखेंगे, Ram and Shyam are intelligent, I N T E double L I G E N T, G E N T, N डालना यहाँ पे एन टी। अगला क्या है, माँ तैयार है, तो लिखेंगे mother, mother is ready, mother is ready. अगला हमारा पिताजी व्यस्त हैं, तो लिखेंगे फादर, फादर इज बिजी, ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला नंबर थर्टीन है, बच्चे भूखे हैं, तो हमने वहां पर भी देखा बच्चे खुश हैं, तो उसी तरीके से हम लोग द लगाएंगे क्योंकि ये कुछ खास बच्चे के बारे में बात किया जा रहा है। अब मान लीजिए पूरा दुनिया का बच्चा तो नहीं भूखा हुआ है, तो यहाँ पर कुछ बच्चे के बारे में बात किया जा रहा है, बच्चे भूखे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम लिखेंगे the children, the children are hungry, the children are hungry. गाय काली है, यहाँ पर भी हम द लगाएंगे, कुछ ही गाय के बारे में बात किया जा रहा है, पूरे होल गाय काली नहीं होती है, ठीक है ना। The cow, the cows are black. अगला क्या है जरा, घोड़े अच्छे हैं, ठीक है ना। यहां पर देखिए लिखेंगे the horses, the horses are good, the horses are good. वे लोग युवा हैं, तो लिखेंगे they, they are young, they are young. अगला है हमारा तुम लोग बुरे हो, तो लिखेंगे you are bad, you are bad. अब आगे हमारा क्या कर रहा है, यह मीठा है, इसे हम किस तरीके से बनाएंगे, बहुत ही इजी है। देखिए जब हम कोई निर्जीव वस्तु के बारे में बात करें, निर्जीव वस्तु के बारे में बात करें तो हम सिंपल सा इट लगाएंगे, चाहे वहां पर वह हो या फिर यह हो। ओके, इट का हम लोग प्रयोग करेंगे, या दिस दैट का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। यहां पर कहा जा रहा है कि यह मीठा है, तो लिखेंगे it is, it is sweet. Okay, it is sweet. आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा है यह काला है, तो लिखेंगे दिस इज ब्लैक, या फिर आप इसे बना सकते हैं इट इज ब्लैक. अगला है यह भूरा है, तो लिखेंगे this is brown, this is brown, या फिर इट इज ब्राउन. जो जैसा बना रहे हैं वैसा सही है, इट इज ब्राउन. आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा क्या है, आप धनी और स्वस्थ हैं, यहां पर भी हमें डबल ऑब्जेक्ट मिल रहे हैं, तो लिखेंगे you are, you are rich, you are rich and healthy, you are rich and healthy. अगला क्या कहा जा रहा है, राम और श्याम युवा और स्वस्थ हैं। अब यहाँ पर हमें दो सब्जेक्ट दो ऑब्जेक्ट मिल रहे हैं, तो यहाँ पर भी हम उसी तरीके से बनाएंगे जैसा हमने पहले बनाया। Ram and Shyam are young and healthy, healthy. Okay, तो यहां तक हमारा जो है exercise 2 था। तो इसके नोट्स का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप जाइए और वहां से एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगा junior english translation नाम का, वहां पर आपको सारे एक्सरसाइज के सॉल्यूशन मिल जाएंगे। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को भी Subscribe कर लीजिए, हम इसी तरीके की वीडियोस आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। धन्यवाद।